आज हम लोग करेंगे A2 hosting का डिटेल्ड review. हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं वेब होस्टिंग के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज हम लोग बात करने वाले A2 hosting की, जो काफ़ी एस्टैब्लिश्ड होस्टिंग प्रोवाइडर है। मेरे पास इनका एक प्लान है जो पिछले एक साल से है ऑलमोस्ट। तो पिछले एक साल के एक्सपीरियंस के बेसिस पे मैं आज का वीडियो बनाने वाला हूँ। काफ़ी डिटेल्ड रहेगा, इसमें हम लोग uptime देखेंगे, load test देखेंगे। एंड लास्ट ईयर भी मैंने A2 hosting का review किया था, वो आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। तो हम लोग उसको भी कंपेयर करके देखेंगे कि लास्ट ईयर क्या चेंजेस हुए थे, क्या इसके प्लस पॉइंट्स है, क्या इसके माइनस पॉइंट्स है, कौन सा प्लान आपको परचेज करना चाहिए 2021 में, परचेज करना भी चाहिए कि नहीं करना चाहिए, सब कुछ आज के इस वीडियो में। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इसके यूज़र interface के। जैसे ही हम लोग यहाँ पे लॉगिन करेंगे हमें यहाँ पर इस तरीके का interface दिखाई देता है। एंड यहाँ पर जो भी आपका एक्टिव प्लान है वो दिख जाएगा। यहाँ से हम लोग डायरेक्टली सी पैनल पे लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ पे सी पैनल अवेलेबल है, कोई इनका कस्टम interface नहीं है। सी पैनल के थ्रू आप लोग यहाँ पे सारी चीज़ें एक्सेस कर सकते हो। जैसे ही यहाँ पर हम लोग सर्विसेज टैब के ऊपर जाएंगे आपको इस तरह का interface देखने को मिलेगा। यहाँ पर मेरे कुछ पुराने प्लान्स है और जो एक्टिव वाला प्लान है वो मुझे यहाँ पर नीचे देखने को मिल जाएगा। जैसे ही मैं यहाँ पे मैनेज पे क्लिक करूँगा ये मुझे इस पेज के ऊपर ले आएगा जहाँ से मैं इस प्लान को मैनेज कर सकता हूँ। मेरी website का क्या यूआरएल है, क्या सी पैनल का यूआरएल है, क्या क्या नेम सर्वर्स है, कौन सा यूज़र नेम है, कौन से पासवर्ड है, वो सब मुझे यहाँ पर दिख जाएंगे। एंड then यहाँ से मैं क्विकली एक्सेस भी कर सकता हूँ, सी पैनल पे लॉगिन कर सकता हूँ, इनका जो वेब मेल है उस पर लॉगिन कर सकता हूँ। तो इस तरह का यहाँ पे interface है। Interface में पिछले साल के अकॉर्डिंग यहाँ पर कोई चेंजेस नहीं करे गए हैं, तो interface ठीक ठाक है। इसको थोड़ा और मॉडर्न किया जा सकता था मेरी ओपिनियन में 2021 के हिसाब से, लेकिन it is just an okayish interface in my opinion. Testing parameters की बात करूं तो यहाँ पर जो मेरे पास प्लान है वो है टर्बो बूस्ट का। सिंगापुर के सर्वर्स यहाँ पर मैं यूज़ कर रहा हूँ। जो website होस्टेड है वो है ये वाली, ये बेस्ड है ओशियन डब्ल्यू पी थीम के ऊपर। जिम टेम्पलेट यहाँ पर मैं यूज़ कर रहा हूँ, वो एलिमेंट और बेस्ड यहाँ पर ये थीम और टेम्पलेट है। एंड यही सेम थीम टेम्पलेट का मैं यूज़ करता हूँ अपने हर टेस्टिंग के लिए भी। एंड कैशे के लिए यहाँ पर मैं यूज़ कर रहा हूँ लाइट स्पीड कैशे प्लगइन का, इनकी डिफॉल्ट सेटिंग्स के ऊपर। सर्वर रिस्पॉन्स टाइम की बात करूँ तो यहाँ पे सिंगापुर में मुझे अच्छी स्पीड देखने को मिली है, क्योंकि सिंगापुर के सर्वर्स है तो सिंगापुर, मुंबई, सिडनी, जापान यहाँ पर अच्छी स्पीड्स है और बाकी पार्ट्स में यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा सर्वर रिस्पॉन्स टाइम है। स्पीड की बात करूँ तो जब मैंने इसको बैंगलोर से speed test किया इसका, तो मुझे यहाँ पे अराउंड 1.4 टू 1.5 सेकंड की यहाँ पे स्पीड देखने को मिली है, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छी है कंसिडरिंग यहाँ पर मैंने अभी लाइट स्पीड कैशे प्लगइन को ट्यून नहीं किया है, तो it is good. Up time की बात करूँ तो यहाँ पर मैं इसको टेस्ट कर रहा हूँ पिछले 340 डेज से, तो यहाँ पर मैं इसको ऑलमोस्ट एक साल से टेस्ट आउट कर रहा हूँ। एंड जो इसका एवरेज मुझे uptime मिला है वो है 99.94%, जो कि मेरे ओपिनियन में यहाँ पे थोड़ा और बेटर हो सकता था कंसिडरिंग मैं इनके टर्बो प्लान पे हूँ तो 99.99% होता तो काफ़ी अच्छा रहता, लेकिन 99.94% भी ठीक है, डिसेंट है।
एंड जो इस, इनका uptime पिछले छः महीने में रहा है वो काफ़ी इम्प्रूव भी हुआ है। एंड जो इनका लॉन्गेस्ट इंसिडेंट था वो था थर्टी नाइन मिनट्स का। पिछले महीने में इनका uptime इंप्रूव हुआ है और जो भी डिटेल्ड uptime है, हर महीने का uptime मैं अपने ब्लॉग के ऊपर अपडेट करता रहूँगा, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो एक बार जाके आप लोग वो चेकआउट कर सकते हैं इनके लेटेस्ट uptime डेटा के लिए month by month. Load test की बात करूँ तो यहाँ पर मैंने अराउंड 50 वर्चुअल यूज़र्स को भेजा जो कि कॉन्स्टेंटली website के ऊपर हिट कर रहे थे। एंड यहाँ पर जो टोटल रिक्वेस्ट उन्होंने करी वो थी 7151 और पीक रिक्वेस्ट अराउंड 42 तक गई थी। इसमें खास बात है कि कोई भी एच टी टी पी फेलियर नहीं हुआ है। एवरेज रिस्पॉन्स टाइम भी इसका अच्छा है 200 एम एस के पास से, कंसिडरिंग कि जो ये सर्वर है सिंगापुर में है एंड ये जो मैंने टेस्ट किया था ये मुंबई से किया था, तो इट इज़ गुड. एंड यहाँ पे जो इसका एवरेज रिस्पॉन्स टाइम है वो भी स्टेबल है, बहुत ज़्यादा यहाँ पे स्पाइक्स नहीं देखने को मिले हैं। तो load test इसने यहाँ पर काफ़ी अच्छी तरीके से पास कर लिया है। कैशे प्लगइन की बात करूँ तो आपको A2 hosting की तरफ से कोई सेपरेट कैशे प्लगइन नहीं मिलता है, लेकिन यहाँ पर अगर आप लोग इनके लाइट स्पीड वाले प्लान लेते हैं, लाइट स्पीड सर्वर्स वाले प्लान, तो आप लोग लाइट स्पीड कैशे प्लगइन का यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। डेटा सेंटर्स की बात करूँ तो यहाँ पर यूएस में दो डेटा सेंटर्स है, यूरोप में एक है और एशिया सिंगापुर पे आपको एक डेटा सेंटर देखने को मिल जाता है। फ्री डोमेन्स की बात करूँ तो यहाँ पर आपको कोई भी फ्री डोमेन नेम नहीं देखने को मिलता है इनके किसी भी प्लान के ऊपर, लेकिन यहाँ पर आपको सब डोमेन नेम्स फ्री में मिल जाएंगे। सिक्योरिटी की बात करूँ तो यहाँ पर वायरस स्कैनिंग आपको देखने को मिल जाती है, इम्यूनिफाई 360 का सपोर्ट है, टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन भी है, twenty four by seven monitoring service भी है यहाँ पर जो मैलवेयर्स और बाकी सारे अटैक्स वगैरह स्कैन करते रहते हैं। फ्री एस एस एल सर्टिफिकेट भी आपको मिल जाता है आपकी सारी वेबसाइट्स के लिए। तो इनके जो security features हैं वो काफ़ी अच्छे हैं। backups की बात करूँ तो यहाँ पर सर्वर रिवाइंड backups अवेलेबल है जो कि backups ऑटोमेटिकली ले लेते हैं। ये ऑफ सर्वर बैकअप है, लेकिन यहाँ से हम लोग मैनुअली backups को नहीं क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपको मैनुअली बैकअप क्रिएट करना है तो सी पैनल पे जैसे पुराने तरीके से backups को क्रिएट किया जाता था वैसे आपको मैनुअली बैकअप क्रिएट करना पड़ेगा। One click backup and one click restore का ऑप्शन नहीं है मैनुअल में, लेकिन ये जो ऑटोमेटिकली backups होते हैं और सर्वर रिवाइंड backups के थ्रू आप लोग रिस्टोर कर सकते हो जो कि ऑटोमेटिकली यहाँ पर होते हैं। और अगर आपको और एडवांस ऑप्शन चाहिए तो फिर यहाँ पर ड्रॉप माई साइट का भी ऑप्शन है, लेकिन उसके लिए यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। सपोर्ट की बात करूँ तो यहाँ पे लाइव चैट सपोर्ट है जो कि मेरे एक्सपीरियंस में काफ़ी फास्ट था, लेकिन जो क्वालिटी ऑफ सपोर्ट मुझे देखने को मिला है वो इतना अच्छा नहीं है। कंसिडरिंग लास्ट ईयर जो इनका सपोर्ट था, लाइव चैट सपोर्ट था, वो काफ़ी अच्छा था। इस साल जो मुझे इनका लाइव चैट सपोर्ट देखने को मिला है वो फास्ट तो है लेकिन उतना अच्छा नहीं है जितना लास्ट ईयर था। लास्ट ईयर स्लो था लेकिन वो क्वालिटी सपोर्ट था, यहाँ पे मुझे वो क्वालिटी सपोर्ट नहीं देखने को मिला है। सिंपल सी क्वेरीज के लिए भी काफ़ी टाइम ये लोग ले रहे थे। इनफैक्ट जब मैंने backups के बारे में इंक्वायरी करी, क्या है ऑफ सर्वर क्या नहीं है, होस्टिंग के बारे में इंक्वायरी करी, थोड़ी कैशे प्लगइन्स के बारे में इंक्वायरी करी, तो उनके रिप्रेजेंटेटिव को यहाँ पे काफ़ी टाइम लग रहा था वो चीज़ सर्च करके मुझे बताने के लिए।
एंड जो इनका टिकट सिस्टम है वो काफ़ी अच्छा है। एट प्रेजेंट 2021 में भी जो इनका टिकट सपोर्ट है, जो इनके एक्सपर्ट्स हैं वो काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन लाइव चैट सपोर्ट की क्वालिटी यहाँ पर मुझे थोड़ी इन्फीरियर लगी है। इनोट काउंट की बात करूँ तो यहाँ पे तीन लाख से छः लाख तक के इनोट काउंट आपको देखने को मिल जाते हैं। मेरे प्लान में यहाँ पे छः लाख तक के इनोट काउंट है। अब इससे पहले मैं इसके प्राइसिंग के बारे में बात करूं, मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि A2 hosting ने मुझे इस वीडियो के लिए स्पॉन्सर नहीं किया है। हालांकि अगर आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करोगे तो मुझे थोड़ी कमीशन मिलेगी बिना कुछ आपके एक्स्ट्रा कॉस्ट पे किए हुए। इनफैक्ट यहाँ पर आपको अच्छी डील्स ही देखने को मिलेगी। तो अगर आपको मेरा काम पसंद आता है तो आप लोग मुझे सपोर्ट कर सकते हैं मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करके। Thank you. अब अगर यहाँ पर मैं इसके प्लान्स के बारे में बात करूँ तो इनके शेयर्ड होस्टिंग में आपको चार प्लान देखने को मिल जाते हैं, startup, drive, turbo boost, turbo max. लेकिन जो इसमें से सबसे बेस्ट प्लान है वो है इनका टर्बो बूस्ट वाला प्लान। स्टार्टअप और ड्राइव यहाँ पर कुछ इतने खास अच्छे नहीं है। इनफैक्ट मैंने लास्ट ईयर जो इनका प्लान यूज़ किया था वो शायद से ड्राइव ही था, लेकिन उसमें मुझे यहाँ पे कुछ अच्छी परफॉर्मेंस नहीं देखने को मिली थी। जो इनका बेस्ट प्लान है वो है टर्बो बूस्ट। यहाँ पर आपको N V M E S S D भी मिल जाती है और ये लाइट स्पीड बेस्ड सर्वर्स हैं। ये जो दो सर्वर है लाइट स्पीड नहीं है, ये अपाचे है। एंड ये जो दो सर्वर्स हैं लाइट स्पीड सर्वर्स हैं एंड बेटर परफॉर्म भी ये करेंगे। अब जो यहाँ पर इसकी प्राइसिंग है वो चेंज होती रहती है। एट प्रेजेंट यहाँ पर इनका ऑफर चल रहा है जहाँ पे आपको 66% का ऑफ देखने को मिल रहा है। यूजुअली यहाँ पे 51% का ऑफ रहता है, लेकिन एट प्रेजेंट ये ऑफर पर है तो 66% का यहाँ पर ऑफ है। जो भी बेस्ट ऑफर रहेगा वो आपको मेरे नीचे दिए गए लिंक में ऑटोमेटिकली ऑटो अप्लाइड हो जाएगा। तो एक बार आप लोग वाले लिंक पे क्लिक करके देख सकते हैं कि एट प्रेजेंट बेस्ट ऑफर कौन सा चल रहा है A2 hosting के ऊपर। यूजुअली ये 51% रहता है, ऑफर टाइम पे यहाँ पर डिस्काउंट थोड़ा बढ़ जाता है। अब अगर मैं इसके प्राइसिंग के बारे में बात करूं तो जो इनका बूस्ट प्लान है, अगर ये 36 मंथ के लिए लेते हैं आप लोग तो यहाँ पर आपको 18,400 की इसकी प्राइसिंग अभी एट प्रेजेंट मुझे देखने को मिल रही है। अगेन इसकी प्राइसिंग इंक्रीज हो जाएगी ये जब डिस्काउंट ये वाला पीरियड ओवर हो जाएगा तो। एंड अगर हम लोग यहाँ पर इसको कम पीरियड के लिए लेते हैं, 12 मंथ्स के लिए, 24 मंथ्स के लिए, तो जो इसकी पर मंथ प्राइस है वो थोड़ी यहाँ पर इंक्रीज़ हो जाती है। तो जो इसका बेस्ट प्लान है वो तीन साल के लिए है। एंड यहाँ पर 18% का जीएसटी भी लगेगा अगर आप लोग आईएनआर में पेमेंट कर रहे हो तो। अगर आप लोग यूएसडी में कर रहे हो और आपने यूएस का एड्रेस डाल दिया है तो फिर यहाँ पर आपको जीएसटी नहीं देना पड़ेगा, लेकिन आईएनआर में कर रहे हो तो फिर यहाँ पर आपको जीएसटी लगेगा। एंड then यहाँ पर ये कुछ अपसेल भी हमें करते हैं, एसएसएल सर्टिफिकेट्स इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है, फ्री एसएसएल सर्टिफिकेट आपको मिल जाएगा। बेस्ट परफॉर्मेंस इसकी भी यहाँ पे रिक्वायरमेंट नहीं है। एंड देन कस्टमाइज, यहाँ पर हम लोग अपना डेटा सेंटर सिलेक्ट कर देंगे। अगर आपकी ऑडियंस इंडिया से है तो सिंगापुर सिलेक्ट कर लीजिएगा। डेडिकेटेड आईपी इसकी भी रिक्वायरमेंट नहीं है। वेबसाइट बिल्डर भी है यहाँ पर जो कि आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, आपको इसकी भी रिक्वायरमेंट नहीं है। ऑटो इंस्टॉल एप्लीकेशन इसकी भी अभी आपको रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी। यहाँ पर हम लोग कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद कुछ इस तरह का यहाँ पे पेज आ जाएगा। एस्टिमेट टैक्सेस पे यहाँ पर आपको टैक्स दिख जाएंगे। अगर आपको जीएसटी क्लेम करना है तो फिर यहाँ पर आप लोग कंट्री में इंडिया सिलेक्ट कर लीजिएगा। एंड देन स्टेट में जो भी यहाँ पर आपका स्टेट है, अपडेट टोटल्स, तो यहाँ पर आपको जीएसटी ऐड हुआ दिख जाएगा। एंड देन नेक्स्ट स्क्रीन के ऊपर यहाँ पर हम लोग हमारा जीएसटी नंबर भी डाल सकते हैं। तो ये रहा जीएसटी यहाँ पर मेरा ऐड हो गया है। जैसे यहाँ पर हम लोग इंडिया पे सिलेक्ट करेंगे तो आपको यहाँ पर 18% का जीएसटी भी देखने को मिलेगा। एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर हम लोग हमारा जीएसटी नंबर डाल सकते हैं, GSTIN ये आ गया, तो आपको यहाँ पर जीएसटी इनवॉइस भी मिल जाएगा। पेमेंट ऑप्शंस की बात करें तो ये वैसे तो यहाँ पे बैंक वायर ट्रांसफर भी है, लेकिन जो बेस्ट ऑप्शन है वो है क्रेडिट या फिर डेबिट कार्ड यूज़ करके। इनकी refund policy की बात करूँ तो इनकी refund policy काफ़ी यूनिक तरीके से डिज़ाइन करी गई है। थर्टी डे के अंदर यहाँ पर अगर हम लोग रिफंड क्लेम करते हैं तो हमें फुल रिफंड देखने को मिल जाता है, और अगर हम लोग तीस दिन के बाद रिफंड क्लेम करते हैं तो प्रो राटा के बेसिस पे आपको रिफंड देखने को मिल जाता है। मतलब जितने दिन आपने यूज़ किया उतने दिन के पैसे कटेंगे और जितने बचा हुआ जो टाइम है उसके पैसे यहाँ पर आपको वापस मिल जाएंगे। तो ये जो refund policy है ये काफ़ी यूनिक है, दूसरी किसी भी होस्टिंग प्रोवाइडर में मैंने आज तक ये नहीं देखी है। A2 hosting ये सिर्फ एक ऐसा होस्टिंग प्रोवाइडर है जो इस तरह की यहाँ पे refund policy provide कराता है। तो अगर आप लोग प्लान कर रहे हैं अपनी website को बनाने का और आप श्योर नहीं है कि आपको कितने टाइम पीरियड के लिए चाहिए, तो फिर इनकी refund policy यहाँ पे काफ़ी अच्छी हो सकती है आपके लिए। migration की बात करूँ तो एक फ्री migration आपको देखने को मिल जाता है। साइट बिल्डर की बात करूँ तो A2 website का साइट बिल्डर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, लेकिन वो ठीक ठाक सा है, बहुत ज़्यादा अच्छा भी नहीं है, लेकिन it can get the job done. और अगर आपको उस पर और एडवांस फीचर्स चाहिए तो उसके लिए भी यहाँ पर आपको कुछ एक्स्ट्रा पेमेंट करनी पड़ेगी। CDN की बात करूँ तो क्लाउडफ्लेयर CDN यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है। सॉफ्टवेयर की बात करूँ तो यहाँ पे इनका जो सॉफ्टवेयर support है वो काफ़ी अच्छा है। PHP 8.0 देखने को मिल जाता है, मारिया डीबी है, नोड JS का सपोर्ट है, पोस्टग्री SQL है, PHP admin है, and light speed web servers आपको इनके जो दूसरे वाले प्लान है यहाँ पे देखने को मिल जाता है। एंड पाइथन है, रूबी है, तो डेवलपर्स के लिए यहाँ पे काफ़ी अच्छे फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। विंडोज़ होस्टिंग की बात करूँ तो लास्ट ईयर तक A2 hosting यहाँ पर विंडोज़ होस्टिंग प्रोवाइड कराते थे डॉट नेट वेबसाइट्स के लिए, लेकिन इस साल से इन्होंने यहाँ पर ये बंद कर दिया है। अगर आप लोग विंडोज़ होस्टिंग लेना चाहते हैं तो एक बार बिग रॉक की तरफ देख सकते हैं, उनकी विंडोज़ होस्टिंग अच्छी है। इससे पहले यहाँ पर मैं प्रोज एंड कॉन्स के बारे में बात करूँ, अगर अभी तक का आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप जरूर दे दीजिएगा। अब अगर मैं इसके कुछ प्रोज की बात करूँ तो यहाँ पे स्पीड आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है, लोड हैंडलिंग इसकी अच्छी है, refund policy यहाँ पर आपको प्रो राटा के बेसिस पे मिल जाती है, सिक्योरिटी मेजर्स इनके काफ़ी अच्छे हैं, डेवलपर फ्रेंडली है और N V M E S S D के आपको ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं इनके टर्बो प्लान के ऊपर। अब अगर मैं इसके कुछ कॉन्स के बारे में बात करूं तो जो इसका प्राइस है वो थोड़े एक्सपेंसिव साइड पर है, क्योंकि ये एक एस्टैब्लिश होस्टिंग है, काफ़ी टाइम से वाली होस्टिंग है, तो जो इनका प्राइस है वो भी थोड़े एक्सपेंसिव साइड पर यहाँ पर रहेगा। जो इनका सपोर्ट है वो अच्छा है, लेकिन जो इनका लाइव चैट सपोर्ट है वो थोड़ा एवरेज लगा है मुझे। जो इनका टिकट सपोर्ट है वो काफ़ी अच्छा है। फ्री डोमेन नेम यहाँ पर आपको नहीं देखने को मिलते हैं इनके किसी भी प्लान के ऊपर, और जो इसका uptime है वो भी यहाँ पर थोड़ा बहुत इम्प्रूव हो सकता है। A2 hosting is one of the most established hosting out there, काफ़ी पुरानी है, काफ़ी एस्टैब्लिश्ड है, और जो इनका बेस्ट प्लान है वो है इनका टर्बो बूस्ट प्लान। लेकिन जो इनकी रेगुलर प्राइसिंग रहती है जिस पे 51% आपको ऑफ देखने को मिलता है, उस प्राइसिंग पे थोड़ा एक्सपेंसिव मुझे लगता है। जब भी इस पे डिस्काउंट्स आते हैं तब उसकी प्राइसिंग यहाँ पर काफ़ी अच्छी हो जाती है। जो मेरा नीचे दिया गया लिंक है उस पर डिस्काउंट कोड ऑटोमेटिकली अप्लाइड हो जाएगा। तो जब भी डिस्काउंट्स आएंगे, मेरा टेलीग्राम चैनल भी है वो भी जाके चेकआउट कर सकते हैं, उस पर मैं अपडेट करता रहूँगा।
एंड उस टाइम पीरियड पे a2 hosting को लेना काफ़ी अच्छी डील रहेगी और जो उनकी रेगुलर प्राइसिंग है उस पर it is a decent choice. And एक और केस जहाँ पर आप लोग a2 hosting ले सकते हो वो जब आप लोग श्योर नहीं हो कि आपको कितने टाइम पीरियड के लिए चाहिए। फॉर एग्जांपल इनका जो प्रो राटा के बेसिस पे इनकी refund policy है वो काफ़ी अच्छी है। तो अगर आप लोगों ने यहाँ पे तीन साल के लिए भी ले लिया और आपने होस्टिंग को सिर्फ यूज़ किया चार महीने के लिए, उसके बाद आपको लगा कि नहीं आपको रिक्वायरमेंट नहीं है इसकी, तो फिर यहाँ पर जो बचा हुआ टाइम है उसका यहाँ पर आप लोग रिफंड क्लेम कर सकते हो। तो उस केस में भी a2 hosting यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छे ऑप्शन प्रोवाइड करा देता है। And apart from a2 hosting, Cloudways एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, केमी क्लाउड और फास्ट कॉमेट भी अच्छे ऑप्शन है। बजट में होस्टिंगर आ जाता है हमारे पास और रॉकेट डॉट नेट भी काफ़ी पॉपुलर हो रहा है धीरे धीरे। So that's all for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा। अगर कुछ क्वेश्चन है तो आप लोग मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। And I will see you guys in the next one. Good bye.